हेलो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे मेटाडाइ नाइट्रो बेंजीन का फॉर्मेशन कैसे होता है जब हम प्रिक्टिकल करते हैं तो सोचते हैं कि जो नाइट्रो बेंजीन है उससे मेटाडाइ नाइट्रो बेंजीन का फॉर्मेशन किस प्रकार किया जाता है तो आज हम इसी के उपर चर्चा करेंगे तो आप देख सकते हैं जो मेटाडाइड नाइट्रो बेंजीन है उसका फोर्मेशन करने के लिए हमें जो कमपाउंड की जरूत पड़ेगी वो है नाइट्रो बेंजीन प्लस नाइट्रिक एसीड अचेनो 3 प्लस कॉंसेंट्रेट H2 2SO4 जिसे हम सेल्फिरिक हमनों भी कहते हैं और इसके साथ यह में अलकोहल की जुरूत पड़ेगी इन इन कंपाउंड की जुरूत पड़ेगी हमें और इनी के साथ जो मेटाडाइड नेट्रो बेंजीन के फोर्मेशन में जो उपकरन काम में लेंगे वो है 100 ml कैपिसिटी का राउंड बोटल, ख्लास्क, एयर कंडेशनर एंड 200 ml कैपिसिटी का बिकर बाकी जो हम उपकरन लेंगे वो हमारे लेप में पर्जेंट होगे इसी के साथ इनमें जो केमिकल रियक्शन होगी वो होगी नाइट्रो बेंजीन जो की कॉंसेंट्रेट HNO3 प्लस कॉंसेंट्रेट H2SO4 की 100 डिग्री शेल्शियस टेंपरेचर की उपस्तिती में जिसके बाद जो प्रोडेक्ट बनेगा वो बनेगा मेटाडाइन आइट्रो बेंजीन इसमें NO2 समव होगा जो मेटा समॵू पर बेंजीन में मेटा पोजिशन पर पर्रजेंट होगा इसको बनाने की विति है वो वो सामने वीडियो में आपके पर्जेंट कर दी गई है वो हम लेंगे 6 ml नाइट्रो बेंजिन लेंगे और 9 ml लेंगे कॉंसेंट्रेट एचनो 3 जिसे हम नाइट्रिक एसिट बोलते हैं और 15 ml लेंगे हम अब क्या करेंगे हम जो यह एचनो 3 है उसको हम लेंगे जो हमारे पास होगा जो पाठ्यांक लेने का जो मतलब एक ब्यूरेट नहीं पिपेट की तरह का एक जो काज का बना होगा उसमें हम नाप कर एचनो 3 लेंगे उसमें दीरे से हम 15 ml H2SO4 मिलाएंगे दीर दीरे से बिलकुल मतलब जो बिकर होगा उसके किनारे से सटा कर किनारे के पास से धीरे से बूद बूद करके डालेंगे क्योंकि सल्फिरिक एचिड हमारे लिए हामफुल होता है और हमारे पास ही एक काच की रोड होगी जिसे हम इनको धिर धिरे से लाते जाएंगे इसके साथ ही जो 6 ml नाइट्रो बेंजीन होगा उसको भी दीरे दीरे से हम मिक्सर में मिलाएंगे और इसी जो राउंड बोटम फ्लास्क होगा इसमें पार्सिलीन काच के टुकड़े होंगे यानि जो हमारे पास टूटी पूटी जो वो प्रक्निली टेस्ट्टूब होती है उसके टुकड़े इसमें डालनेंगे ताकि फ्लास्क में बंपिंग ना हो और हमारे लिए सेफ रहे इसके साथ ही इसमें नाइट्रिफिकेशन होगा और जो एयर होगी वो इसमें जो एयर कंडेशनर है इसमें धीर धीरे से उपर जाएगी इसी के साथ वापस संगनित्र होगे धीर धीरे वापस इस फ्लास्क में आए जिससे हमारे पास है और यह प्रोसेस पूरा लगबग डेड़ गंटे का प्रोसेस होगा इस डेड़ गंटे के प्रोसेस में मेटर डाइट डाइटरू बेंजिन का फोर्मेशन होगा देड़ गंटे बाद हम हमारे पास इस तरह से जो वो राउंड पोर्टम फ्लास होगा उसमें इस तरह का कलर दिखाई देगा और नीचे बर्नर जलता रहेगा एर कंडिशनर रहेगा उपर जिसमें वायू के माध्यम से जो वो कंपाउंड वो उपर जाएगा और वापस नीचे संगनित रहोकर इस प्लास्क में आएगा इसमें हमको ध्यान यह रखना है कि जो पार्सिलिन डाले हैं हमने कांच के टुकड़े डाले हैं वो बंबिंग के साथ कहीं ब्लस्ट ना हो जाए तो हमें इससे थोड़ पहले इस तरह का जो कंपाउंड जिसमें सेल्फरिक ऐसेड नाइट्रो बेंजिन और कॉंसेंट्रेड अचनू 3 डाला था वो इस तरह का जो हलका नीला पिला दिखाई देंता है इस प्रकार जब हम नाइट्रो बेंजिन का फ्रमेशन कर लेंगे तो बर्नर को बंद करके और धीरे से इस फ्लस्क को हम जो हमारे पास बरप के टुकड़े रेंगे उन टुकड़ों में रखेंगे इसको ठंड़ा होने देंगे ताकि यह कांट जो प्लास कहीं यह तूटे नहीं या अगर बरब के तूटे नहीं होंगे तो हम इसको ठंड़े पानी में रखेंगे जिससे मेटाडाइ नाइट्रो बेंजीन के इस प्रकार के प्रिस्टल प्रात होंगे इस मेटाडाइ नाइट्रो बेंजीन को हम ठंड़ा होने के प्रश्याद देरे देरे चानेंगे चानने के बाद बीकर में इस प्रकार दिखाई देखा और देरी देरी इसके क्रिश्टल प्राथ होंगे जो की पीले क्रिश्टल होंगे इस प्रकार हम पता कर सकते हैं कि मेटा राइनेंट्रो बेंजिन किस प्रकार बनता है और किस तरह की crystal प्राप्त होते हैं इसमें जो crystal प्राप्त होंगे उसको हम एक डिब्बे में लेकर उसका analysis करके Metadine Nitrobenzine का confirmative test वगेरा ये सब कर सकते हैं तो ये रहा Metadine Nitrobenzine का formation अमीद है आप सभी को अच्छा लगेगा